Friends, welcome to my kitchen. आज हम मोमोज बनाने जा रहे हैं। पहले हम मोमोज डो रेडी करेंगे, उसके लिए देखते हैं हमें किन इंग्रेडिएंट की आवश्यकता है। इससे पहले प्लीज़ आप मुझे सब्सक्राइब कर लें मेरी न्यू रेसिपी जानने के लिए। दो सौ ग्राम maida, one fourth teaspoon baking powder, one fourth teaspoon salt, one teaspoon oil और पानी, गर्म पानी। आटा लगाने के लिए हम गर्म पानी लेंगे। आइए हम डो रेडी करते हैं। एक बाउल लेंगे, उसमें हम आटे को डालेंगे, सॉल्ट और बेकिंग पाउडर को ऐड करेंगे, ऑयल ऐड करेंगे। अब हम इसका चपाती जैसा डो तैयार करेंगे, ज़्यादा लूज नहीं करेंगे, मीडियम डो तैयार करेंगे। हम इसको मिलाएंगे और गर्म पानी से ही इसका डो रेडी करेंगे। देख सकते हैं हमारा डो रेडी है। इसे हम कपड़े से ढककर आधा घंटे के लिए रेस्ट करने को छोड़ देंगे। आइए देखते हैं फिलिंग के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। वन बाउल cabbage बारीक कटी हुई, सम गाजर बारीक ग्रेट की हुई, इसको हमने निचोड़ लिया है, आप देख सकते हैं निचोड़ लिया हमने इसका पानी। वन लार्ज ऑनियन बारीक चॉप, टू से three tablespoon oil, ginger garlic paste one teaspoon, कुछ पनीर क्यूब्स जो मैंने घर पर ही बनाया है, coriander leaves धनिया पत्ती डालने के लिए, और मसाले भुना हुआ जीरा half teaspoon, half teaspoon धनिया powder, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon salt स्वादानुसार ले सकते हैं, half teaspoon black pepper काली मिर्ची। आइए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आइए हम पैन में ऑयल डालते हैं। हमने टू स्पून ऑयल डाल दिया, ये गर्म हो चुका है। इसमें अनियन भुनेंगे। अनियन डाल के अनियन को एक मिनट के लिए भुनेंगे।
अब हम इसमें गार्लिक जिंजर पेस्ट डालेंगे। ये भुन गया है। अब हम इसमें कैरेट डालेंगे ग्रेट की हुई। एक मिनट इसको भुनेंगे, चलाते रहेंगे। अब हम इसमें चॉप की बारीक cabbage डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। हम cabbage में सॉल्ट मिक्स करेंगे पकाने के लिए। टू मिनट इसको हम पकाएंगे सॉल्ट डालकर। अब इसको अच्छे से हम टू मिनट तक। अब हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। सारे मसाले डाल दिए हमने। अब हम इसमें पनीर क्यूब्स ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मैश करते हुए मिलाएंगे। अब हम इसमें धनिया पत्ती ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। हमारी फिलिंग बनकर रेडी है। हमारा आटा रेडी है। इसका थोड़ा ऑयल लेंगे हाथों में, थोड़ा इसको मसलेंगे और रोटी के जैसे बेलेंगे। एक लोई लेंगे, इसको बेलेंगे। ये हमने छोटी बना ली है, छोटी लोई लेके अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे और इसको बंद करेंगे। हम इसको कोई भी शेप दे सकते हैं। हम इसको ऐसे करके देख सकते हैं। हमारा मोमोज बनके रेडी है। इसी तरह हम सभी मोमोज रेडी करेंगे। गोल शेप में भी बना सकते हैं। हम इसे इस शेप में भी देख सकते हैं। इस शेप में भी हम इसको रेडी कर सकते हैं। हमने इस तरह की छलनी ली है, इसको हम ऑयल से ग्रीस कर देंगे, थोड़ा ऑयल लगा देंगे और इसमें ये मोमोज रखेंगे। हमने पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया था। अब हम इसके ऊपर एक छलनी रखेंगे और एक प्लेट को कवर, इस प्लेट से इसको कवर करेंगे और पंद्रह मिनट्स तक पकने देंगे। सो, हम चेक करेंगे, पंद्रह मिनट्स हो चुके हैं, हमारे मोमो बनकर रेडी हो गए क्या? आप देख सकते हैं मोमोज फूल कर बनकर रेडी हो चुके हैं। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
हमारे मोमोज ठंडे हो गए हैं, आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। और हमें हमने इसे लाल चटनी के साथ सर्व किया है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें और इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी है। धन्यवाद।